नमस्कार, आप सुन रहे हैं उपन्यास chandrakata का भाग पांचवा। अब तक आपने जाना कि तेज सिंह राज का दीवान हरदयाल सिंह बनकर महाराजा के सामने वो सब बातें रखता है, जिससे कि महाराजा को ये मालूम हो जाता है कि क्रूर सिंह विजयगढ़ पर हमला करने वाला है। और तेज सिंह यानी कि हरदयाल सिंह महाराज को ये समझाता है कि हमारे राज्य में कोई भी चालाक इंसान या उनके जैसे अय्यार नहीं बचे हैं। तो आपको तेज सिंह को बुला लेना चाहिए मदद के लिए। तो क्या तेज सिंह की कार्रवाइयाँ विजयगढ़ को बचा पाएँगी? जानने के लिए सुनते हैं उपन्यास के इस भाग को। मेरे साथ, यानी आपकी अपनी नीति के साथ। नौगढ़ और विजयगढ़ का राज पहाड़ी है। जंगल भी बहुत भारी और घना है। नदियाँ चंद्रप्रभा और कर्मनाशा घूमती हुई इन पहाड़ों पर बहती हैं। जाबूजा, खो और दर्जे पहाड़ों में बड़े खूबसूरत कुदरती बने हुए हैं। पेड़ों में साखू, तेन, विजयसार, सनई, कोरया, गो, खाजा, प्यार, जिगना, आसन आदि के पेड़ हैं। इसके अलावा पारिजात के पेड़ भी हैं। मील मील भर इधर उधर जाइए तो घने जंगल में फंस जाइएगा। कहीं रास्ता ना मालूम होगा कि कहाँ से आए और किधर जाएँगे। बरसात के मौसम में तो ऐसे भी कैफियत रहती है। कोस भर जाइए, रास्ते में दस नाले मिलेंगे। जंगली जानवरों में बारह सिंघा, चीता, भालू, तेंदुआ, चिकारा, लंगूर, बंदर वगैरह के अलावा कभी कभी शेर भी दिखाई देते हैं। मगर बरसात में नहीं, क्योंकि नदी नालों में पानी ज़्यादा हो जाने से उनके रहने की जगह खराब हो जाती है और तब वे ऊँची पहाड़ियों पर चले जाते हैं। इन पहाड़ों पर हिरन नहीं होते, मगर पहाड़ के नीचे बहुत से दिख पड़ते हैं। परिंदों में तीतर, बटेर आदि की अपेक्षा मोर ज़्यादा होते हैं। गरज की ये सुहावने पहाड़ अभी तक लिखे मुताबिक मौजूद हैं और हर तरह से देखने के काबिल हैं। उन अय्यारों ने जो चुनारगढ़ से क्रूर और नाजिम के संग आए थे, शहर में ना आकर इसी दिलचस्प जंगल में मैं क्रूर के अपना डेरा जमाया और आपस में ये राय हो गई कि सब अलग अलग जाकर अयारी करें तथा जब ज़रूरत हो जंगल जफील बाजा कर इकट्ठे हो जाएँ।
बद्रीनाथ ने जो इन अयारों में सबसे ज़्यादा चालाक और होशियार था, ये राय निकाली कि एक दफ़ा सब कोई अलग अलग भेष बदल कर शहर में घुस दरबार और महल के सब आदमियों तथा लौंडियों, बल्कि रानी तक को देख के पहचान आए तथा चाल चलन तजबीज कर नाम भी याद कर ले, जिससे वक्त पर अयारी करने के लिए सूरत बदलने और बातचीत करने में फ़र्क ना पड़े। इस राय को सभी ने पसंद किया। नाजिम ने सभी का नाम बताया और जहाँ तक हो सका पहचनवा भी दिया। वे अय्यार लोग तरह तरह के वेश बदलकर महल में भी घुस आए और सब कुछ देख भाल आए। मगर अयारी का मौका चपला की होशियारी की वजह से किसी को ना मिला और उनको अयारी करना मंजूर भी ना था, जब तक कि हर तरह से देखभाल ना लेते। जब वे लोग हर तरह से होशियार और वाकिफ हो गए, तब अयारी करना शुरू किया। भगवान दत्त चपला की सूरत बनाकर नौगढ़ में वीरेंद्र सिंह को फंसाने के लिए चला। वहाँ पहुंचकर जिस कमरे में वीरेंद्र सिंह थे, उसके दरवाजे पर पहुँच पहरे वाले से कहा, जाकर कुमार से कहो कि विजयगढ़ से चपला आई है। उस प्यादे ने जाकर खबर दी। कुछ रात गुजर गई थी। कुंवर वीरेंद्र सिंह chandrakata की याद में बैठे तबीयत से युक्तियाँ निकाल रहे थे। बीच बीच में ऊँची सांस भी लेते जाते थे। उसी वक्त चौबदार ने आकर अर्ज़ किया, पृथ्वीनाथ विजयगढ़ से चपला आई हैं और ड्योढ़ी पर खड़ी हैं, क्या हुक्म होता है? कुमार चपला का नाम सुनते ही चौंक उठे और खुश होकर बोले, उसे जल्दी अंदर लाओ। हुक्म के बमूजिब चपला हाजिर हुई। कुमार चपला को देख उठ खड़े हुए और हाथ पकड़कर अपने पास बैठा बातचीत करने लगे। chandrakata का हाल पूछा। चपला ने कहा, अच्छी हैं, सिवाय आपकी याद के और किसी तरह की तकलीफ़ नहीं है। हमेशा कहा करती हैं कि बड़े मुँह बेमुरव्वत है, कभी खबर भी नहीं लेते कि जीती हैं या मर गई। आज घबरा कर मुझको भेजा है और ये दो नाशपतियाँ अपने हाथ से छील काट कर आपके वास्ते भेजी हैं। अपना तथा अपने सिर की कसम दी है कि इन्हें ज़रूर खाइएगा। वीरेंद्र सिंह चपला की बातें सुन बहुत खुश हुए। chandrakata का इश्क पूरे दर्जे पर था। धोखे में आ गए, भले बुरे की कुछ तमीज न रही। chandrakata की कसम कैसे टालते? झट नाशपति का टुकड़ा उठा लिया और मुँह से लगाया ही था कि सामने से आते हुए तेज सिंह दिखाई पड़े। तेज सिंह ने देखा कि वीरेंद्र सिंह बैठे हैं, देखते ही आग हो गए, ललकार कर बोले, खबरदार मुँह में मत डालना। इतना सुनते ही वीरेंद्र सिंह रुक गए और बोले, क्यों, क्या है? तेज सिंह ने कहा, मैं जाती बार हज़ार बार समझा गया, अपना सिर मार गया, मगर आपको ख्याल ना हुआ। कभी आगे भी चपला यहाँ आई थी। आपने क्या खाक पहचाना कि यह चपला है या कोई अयार है? बस सामने रंडी को देख मीठी मीठी बातें सुन मज़े में आ गए। तेज सिंह की घुड़की सुन वीरेंद्र सिंह तो शर्मा गए और चपला के मुँह की तरफ़ देखने लगे। मगर नकली चपला से रहा न गया। फंस तो चुकी ही थी। झट खंजर निकालकर तेज सिंह की तरफ़ दौड़ी। वीरेंद्र सिंह भी जान गए कि यह अयार है और उसको खंजर ले तेज सिंह पर दौड़ते देख लपक कर हाथ से उसकी कलाई पकड़ी जिसमें खंजर था। दूसरा हाथ कमर में डाल उठा लिया और सिर से ऊँचा करना चाहते थे कि फेंके जिससे हड्डी पसली सब चूर हो जाए। तेज सिंह ने आवाज़ से हाँ हाँ पटकना मत, मर जाएगा। अयार लोगों का काम ही यही है, छोड़ दो, मेरे हवाले करो। ये सुन कुमार ने धीरे से ज़मीन पर पटक मुश्के बाँध तेज सिंह के हवाले किया। तेज सिंह ने ज़बरदस्ती उसके नाक में दवा ठूस बेहोश किया और गठरी में बाँध किनारे रख बातें करने लगे। तेज सिंह ने कुमार को समझाया और कहा, देखिए, जो हो गया सो हो गया, मगर अब धोखा मत खाइए। कुमार बहुत शर्मिंदा थे। इसका कुछ जवाब ना दे, विजयगढ़ का हाल पूछने लगे। तेज सिंह ने सब खुलासा, ब्यौरा कहा और चिट्ठी भी दिखाई जो महाराज जयसिंह ने राजा सुरेंद्र सिंह के नाम लिखी थी। कुमार ये सब सुन और चिट्ठी देख उछल पड़े। मारे खुशी के तेज सिंह को गले से लगा लिया और बोले, अब जो कुछ करना हो जल्दी कर डालो। तेज सिंह ने कहा हाँ देखो, सब कुछ हो जाता है, घबराओ मत। इसी तरह दोनों को बातें करते तमाम रात गुजर गई। सवेरा होने ही वाला था। जब तेज सिंह उस यार की गठरी पीठ पर लादे उसी तहखाने को रवाना हुए, जिसमें अहमद को कैद कराए थे। तहखाने का दरवाज़ा खोल अंदर गए, टहलते टहलते चश्मे के पास जा निकले। देखा कि अहमद नहर के किनारे सोया है। हरदयाल सिंह एक पेड़ के नीचे पत्थर की चट्टान पर सिर झुकाए बैठा है। तेज सिंह को देखकर हरदयाल सिंह उठ खड़े हुए और बोले, क्यों तेज सिंह, मैंने क्या कसूर किया है जो मुझको कैद कर रखा है? तेज सिंह ने हंसकर जवाब दिया, अगर कोई कसूर किया होता तो पैरों में बेड़ी पड़ी होती, जैसा कि अहमद को आपने देखा होगा। आपने कोई कसूर नहीं किया, सिर्फ़ एक दिन आपको रोक रखने से मेरा बहुत काम निकलता था, इसलिए मैंने ऐसी बेअदबी की, माफ़ कीजिएगा। अब आपको अख्तियार है कि आप चाहे जहाँ जाएँ, मैं ताबेदार हूँ। विजयगढ़ में नेक, ईमानदार इंसाफ पसंद सिवाय आपके कोई नहीं है। इसी सबब से मैं भी मदद का उम्मीदवार हूँ।
हरदयाल सिंह ने कहा, सुनो तेज सिंह, तुम खुद जानते हो कि मैं हमेशा से तुम्हारा और कुंवर वीरेंद्र सिंह का दोस्त हूँ। मुझको तुम लोगों की खिदमत करने में कोई हर्ज नहीं है। मैं तो आप हैरान था कि दोस्त आदमी को तेज सिंह ने क्यों कैद किया। पहले तो मुझको ये भी नहीं मालूम हुआ कि मैं यहाँ कैसे आया, मर के आया हूँ या जीते जी। पर अहमद को देखा तो समझ गया कि ये तुम्हारी करामात है। भला ये तो कहो मुझको यहाँ रखकर तुमने क्या कार्रवाई की और अब मैं तुम्हारा क्या काम कर सकता हूँ? तेज सिंह, मैं आपकी सूरत बनाकर आपके जनाने में नहीं गया, इससे आप खातिर जमा रखिए। हरदयाल सिंह, तुमको तो मैं अपने लड़के से ज़्यादा मानता हूँ, अगर जनाने में जाते भी तो क्या था, खैर हाल कहो। तेज सिंह ने महाराज जयसिंह की चिट्ठी दिखाई। हरदयाल सिंह के कपड़े जो पहने हुए थे उनको दे दिए और अब खुलासा हाल कहकर बोले, अब आप अपने कपड़े सहेज लीजिए और ये चिट्ठी लेकर दरबार में जाइए, राजा से मुझको मांग लीजिए जिससे मैं आपके साथ चलूं, नहीं तो वह अय्यार जो चुनारगढ़ से आए हैं विजयगढ़ को गारत कर डालेंगे और महाराज शिवदत्त अपना कब्जा विजयगढ़ पर कर लेंगे। मैं आपके संग चलकर उन अयारों को गिरफ़्तार करूँगा। आप दो बातों का सबसे ज़्यादा ख्याल रखिएगा। एक यह कि जहाँ तक बने मुसलमानों को बाहर कीजिए और हिंदुओं को रखिए। दूसरे ये कि कुंवर वीरेंद्र सिंह का हमेशा ध्यान रखिए और महाराज से बराबर उनकी तारीफ़ कीजिए, जिससे महाराज मदद के वास्ते उनको भी बुलाएँ। हरदयाल सिंह ने कसम खाकर कहा, मैं हमेशा तुम लोगों का खैर खवा हूँ, जो कुछ तुमने कहा है उसे ज़्यादा करके दिखाऊँगा। तेज सिंह ने आरी की गठरी खोली और एक खुलासा बेड़ी उसके पैर में डाल तथा यारी का बटुआ और खंजर उसकी कमर से निकालने के बाद उसे होश में लाए। उसके चेहरे को साफ़ किया तो मालूम हुआ कि वह भगवान दत्त है। अयार होने के कारण चुनारगढ़ के सब अयारों को तेज सिंह पहचानते थे और वे सब लोग भी उनको बखूबी जानते थे। तेज सिंह ने भगवान दत्त को नहर के किनारे छोड़ा और हरदयाल सिंह को साथ ले खो के बाहर चले। दरवाजे के पास आए। हरदयाल सिंह से कहा कि मेहरबानी करके मुझे इजाज़त दें कि मैं थोड़ी देर के लिए आपको फिर बेहोश करूँ, तहखाने के बाहर होश में ले आऊँगा। हरदयाल सिंह ने कहा, इसमें मुझको कोई हर्ज नहीं, मैं नहीं चाहता कि इस तहखाने में आने का रास्ता देख लूँ, ये तुम्ही लोगों के काम है, मैं देख कर क्या करूँगा। तेज सिंह हरदयाल सिंह को बेहोश करके बाहर लाए और होश में लाकर बोले, अब आप कपड़े पहन लीजिए और मेरे साथ चलिए। उन्होंने वैसा ही किया। शहर में आकर तेज सिंह के कहे मुताबिक हरदयाल सिंह अलग होकर अकेले राजा सुरेंद्र सिंह के दरबार में गए। राजा ने उनकी बड़ी खातिर की और हाल पूछा। उन्होंने बहुत कुछ कहने के बाद महाराज जयसिंह की चिट्ठी दी, जिसको राजा ने इज़्ज़त के साथ लेकर अपने वज़ीर जीत सिंह को पढ़ने के लिए दिया। जीत सिंह ने ज़ोर से खत पढ़ा। राजा सुरेंद्र सिंह चिट्ठी पढ़कर बहुत खुश हुए।
और हरदयाल सिंह की तरफ़ देखकर बोले, मेरा राज्य महाराज जयसिंह का है, जिसे चाहे बुला ले, मुझे कुछ हर्ज नहीं। तेज सिंह आपके साथ जाएगा, ये कह अपने वज़ीर जीत सिंह और हरदयाल सिंह की मेहमाना, मेहमानदारी का हुक्म दिया और दरबार बर्खास्त किया। दीवान हरदयाल सिंह की मेहमानदारी तीन दिन तक बहुत अच्छी तरह से की गई, जिससे वह बहुत खुश हुए। चौथे दिन दीवान साहब ने राजा से रुखसत मांगी। राजा बहुत कुछ दौलत जवाहरात से उनकी विदाई की और तेज सिंह को बुला समझा बुझा कर दीवान साहब के संग किया। बड़े साज सामान के साथ ये दोनों विजयगढ़ पहुँचे और शाम को दरबार में महाराज के पास हाजिर हुए। हरदयाल सिंह ने महाराज की चिट्ठी का जवाब दिया और सब हाल कह सुरेंद्र सिंह की बड़ी तारीफ़ की, जिससे महाराज बहुत खुश हुए और तेज सिंह को उसी वक्त खिला देकर हरदयाल सिंह को हुक्म दिया इनके रहने के लिए मकान का बंदोबस्त कर दो और इनकी खातिरदारी और मेहमानदारी का बोझ अपने ऊपर समझो। दरबार उठने पर दीवान साहब तेज सिंह को साथ ले विदा हुए और एक बहुत अच्छे कमरे में डेरा दिलवाया। नौकर और पहले वाले तथा प्यादों का भी बहुत अच्छा इंतज़ाम कर दिया, जो सब हिंदू थे। दूसरे दिन तेज सिंह महाराज के दरबार में हाजिर हुए। दीवान हरदयाल सिंह के बगल में एक कुर्सी उनके वास्ते मुकर्रर की गई। हम पहले सुना चुके हैं कि महाराज शिवदत्त के यहाँ जितने यार हैं, सभी को तेज सिंह पहचानते हैं। अब तेज सिंह को यह जानने की फ़िक्र हुई कि उनमें से कौन कौन चार आए हैं। इसलिए दूसरे दिन शाम के वक्त उन्होंने अपनी सूरत भगवान दत्त की बनाई, जिसको तहखाने में बंद कर आए थे और शहर से निकल जंगल में इधर उधर घूमने लगे, पर कहीं कुछ पता ना लगा। बरसात का दिन आ चुका था। रात अंधेरी और बदली छाई थी। आखिर तेज सिंह ने एक टीले पर खड़े होकर जफील बजाई। थोड़ी देर में तीनों यार मैं पंडित जगन्नाथ ज्योतिषी के उसी जगह पहुँचे और भगवान दत्त को खड़े देखकर बोले, क्यों जी तुम नौगढ़ गए थे ना? क्या किया? खाली क्यों चले आए? तेज सिंह ने सभी को पहचानने के बाद जवाब दिया, वहाँ तेज सिंह की बदौलत कोई कार्रवाई न चली। तुम लोगों में से कोई एक आदमी मेरे साथ चले तो काम बने। पन्ना अच्छा कल हम तुम्हारे साथ चलेंगे। आज चलो महल में कोई कार्रवाई करें। तेज सिंह अच्छा चलो, मगर मुझको इस वक्त भूख बड़े ज़ोर की लगी है। कुछ खा लूँ तो काम में जी लगे। तुम लोगों के पास कुछ हो तो लाओ। जगन्नाथ, पास में तो जो कुछ है बेहोशी मिला है। बाज़ार से जाकर कुछ लाओ तो सब कोई खा पीकर छुट्टी करे। भगवान अच्छा एक आदमी मेरे साथ चलो। पन्ना लाल साथ हुए, दोनों शहर की तरफ़ चले। रास्ते में पन्ना लाल ने कहा, हम लोगों को अपनी सूरत बदल लेना चाहिए, क्योंकि तेज सिंह कल से इसी शहर में आया है और हम सभी को पहचानता भी है। शायद घूमता फिरता कहीं मिल जाए।
भगवान दत्त ने यह सोचकर कि सूरत बदलेंगे तो रोगन लगाते वक्त शायद ये पहचान ले। जवाब दिया, कोई ज़रूरी नहीं कौन रात को मिलता है। भगवान दत्त के इनकार करने से पन्नालाल को शक हो गया और गौर से इनकी सूरत देखने लगा, मगर रात अंधेरी थी, पहचान न सका। आखिर को ज़ोर से जफील बजाई, शहर के पास आ चुके थे। अयार लोग दूर थे, जफील सुन न सके। तेज सिंह भी समझ गए कि इसको शक हो गया है, अब देर करने की कुछ ज़रूरत नहीं। झट उसके गले में हाथ डाल दिया। पन्ना लाल ने भी खंजर निकाल लिया। दोनों में खूब ज़ोर की भिड़ंत हो गई। आखिर को तेज सिंह ने पन्ना को उठा के दे मारा और मुश्कें कस बेहोश कर गठरी बाँध ली तथा पीठ पर लाद शहर की तरफ़ रवाना हुए। असली सूरत बनाए डेरे पर पहुँचे। एक कोठरी में पन्ना लाल को बंद कर दिया और पहरे वालों को सख्त ताकीद कर आप उसी कोठी के दरवाजे पर पलंग बिछवा सो रहे। सवेरे पन्ना लाल को साथ ले दरबार की तरफ़ चले। इधर राम नारायण, बद्रीनाथ और जोशी जी राह देख रहे थे कि अब दोनों आदमी खाने का सामान लाते होंगे। मगर कुछ नहीं, यहाँ तो मामला ही दूसरा था। उन लोगों को शक हो गया कि कहीं दोनों गिरफ़्तार न हो गए हों। मगर ये ख्याल में न आया कि भगवान दत्त असल में दूसरे ही कृपा निधान थे। उस रात को कुछ ना कर सके, पर सवेरे सूरत बदलकर खोज में निकले। पहले महाराज जयसिंह के दरबार की तरफ़ चले। देखा कि तेज सिंह दरबार में जा रहे हैं और उसके पीछे पीछे दस पंद्रह सिपाही कैदी की तरह पन्ना लाल को लिए चले जा रहे हैं। उन अयारों ने भी साथ ही साथ दरबार का रास्ता पकड़ा। तेज सिंह पन्ना लाल को लिए दरबार में पहुँचे। देखा कचहरी खूब लगी हुई है, महाराज बैठे हैं। वह भी सलाम कर अपनी कुर्सी पर जा बैठे। कैदी को सामने खड़ा कर दिया। महाराज ने पूछा, क्यों तेज सिंह, किसको लाए हो? तेज सिंह ने जवाब दिया, महाराज, उन पाँचों अयारों में से जो चुनारगढ़ से आए हैं, एक गिरफ़्तार हुआ है। इसको सरकार में लाया हूँ, जो इसके लिए मुनासिब हो, हुक्म किया जाए। महाराज गौर के साथ खुशी भरी निगाहों से उसकी तरफ़ देखने लगे और पूछा, तेरा नाम क्या है? उसने कहा, मक्कार खां उर्फ़ अयार खां। महाराज उसकी ढिठाई और बात पर हंस पड़े। हुक्म दिया, बस इससे ज़्यादा पूछने की ज़रूरत नहीं, सीधे कैद खाने में ले जाकर इसको बंद करो और सख्त पहरे बैठा दो। हुक्म पाते ही प्यादों ने उस अयार के हाथों में हथकड़ी और पैरों में बेड़ी डाल दी और कैदखाने की तरफ़ ले गए। महाराज ने खुश होकर तेज सिंह को सौ असरफी इनाम में दी। तेज सिंह ने खड़े होकर महाराज को सलाम किया और अशरफियाँ बटुए में रख ली।
राम नारायण बद्रीनाथ और जोशी जी भेष बदले हुए दरबार में खड़े यह सब तमाशा देख रहे थे। जब पन्नालाल को कैद खाने का हुक्म हुआ, वे लोग भी बाहर चले आए और आपस में सलाह कर भारी चालाकी की। किनारे जाकर बद्रीनाथ ने तो तेज सिंह की सूरत बनाई और राम नारायण और जोशी जी प्यादे बनकर तेज़ी के साथ उन सिपाहियों के साथ चले जो पन्ना लाल को कैद खाने की तरफ़ ले जा रहे थे। पास पहुंचकर बोले, ठहरो ठहरो, इस नालायक अय्यार के लिए महाराज ने दूसरा हुक्म दिया है, क्योंकि मैंने अर्ज़ किया था कि कैद खाने में इसके संगी साथी इसको किसी न किसी तरह छुड़ा ले जाएँगे। अगर मैं इसको अपनी हिफाजत में रखूँगा तो बेहतर होगा, क्योंकि मैंने ही इसे पकड़ा है, मेरी हिफाजत में ये रह भी सकेगा। सो तुम लोग इसको मेरे हवाले करो। प्यादे तो जानते ही थे कि इसको तेज सिंह ने पकड़ा है। कुछ इनकार न किया और उसे उनके हवाले कर दिया। नकली तेज सिंह ने पन्ना लाल को ले जंगल का रास्ता लिया। उसके चले जाने पर उसका हाल अर्ज़ करने के लिए प्यादे फिर दरबार में लौट आए। दरबार उसी तरह लगा हुआ था। तेज सिंह भी अपनी जगह बैठे थे। उनको देख प्यादों के होश उड़ गए और अर्ज़ करते करते रुक गए। तेज सिंह ने इनकी तरफ़ देखकर पूछा, क्यों, क्या बात है? उस अयार को कैद कराए? प्यादों ने डरते डरते कहा, जी, उसको तो आप ही ने हमसे लोगों से लिया है। तेज सिंह उनकी बात सुनकर चौंक पड़े और बोले, मैंने क्या किया है? मैं तो तब से इसी जगह बैठा हूँ। प्यादों की जान डर और ताज्जुब से सूख गई, कुछ जवाब ना दे सके। पत्थर की सी तस्वीर की तरह जैसे कि तैसे खड़े रहे। महाराज ने तेज सिंह की तरफ़ देखकर पूछा, क्यों? क्या हुआ? तेज सिंह ने कहा, अय्यार चलाकी खेल गए, मेरी सूरत बनाकर उस कैदी को इन लोगों से छुड़ा ले गए। तेज सिंह ने अर्ज़ किया, महाराज, इन लोगों का कसूर नहीं, अय्यार लोग ऐसे ही होते हैं, बड़े बड़ों को धोखा दे जाते हैं, इन लोगों की क्या बात, क्या बिसात। तेज सिंह के कहने से महाराज ने उन प्यादों का कसूर माफ़ किया, मगर उस अय्यार के निकल जाने का रंज देर तक रहा। बद्रीनाथ वगैरह पन्नालाल को लिए हुए जंगल में पहुँचे। एक पेड़ के नीचे बैठकर उसका हाल पूछा। उसे सब हाल कहा। अब इन लोगों को मालूम हुआ कि भगवान दत्त को भी तेज सिंह ने पकड़ के कहीं छिपाया है। ये सोच सभी ने पंडित जगन्नाथ से कहा, आप रमल के ज़रिए दरियाफ्त कीजिए कि भगवान दत्त कहाँ है। जोशी जी ने रमल फेंका और कुछ गिनगिना कर कहा, बेशक भगवान दत्त को भी तेज सिंह ने ही पकड़ा है और यहाँ से दो कोस दूर उत्तर की तरफ़ एक खो में कैद कर रखा है।
ये सुन सभी ने उस खो का रास्ता लिया। जोशी जी बार बार रमल फेंकते और विचार करते हुए उस खो तक पहुँचे और अंदर गए। जब उजाला नज़र आया तो देखा सामने एक फाटक है, मगर ये नहीं मालूम होता था कि किस तरह खुलेगा। जोशी जी ने फिर रमल फेंका और सोचकर कहा, ये दरवाज़ा एक तिलिस्म के साथ मिला हुआ है और रमल तिलिस्म में कुछ काम नहीं कर सकता। इसके खोलने की कोई तरकीब निकाली जाए तो काम चले। लाचार वे सब उस खो के बाहर निकल आए और अयारी की फ़िक्र करने लगे। उपन्यास का अगला भाग सुनने के लिए मेरे पेज को फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तब तक के लिए सबको नमस्ते, सबको प्रणाम।